ऑलराइट, तो आज हम बात करेंगे इंडिया में जो रेप केस का ट्रायल है वो कैसे फेस होता है, कैसे चलता है, एक विक्टिम को और एक एक्यूज्ड को किस किस स्टेज से निकल के गुजरना पड़ता है, यानी कि उसके साथ क्या क्या होता है पुलिस स्टेशन में, जेल में, हर जगह। ओके, जो भी ये प्रोसेस है वो कैसे चलती है, स्टेप बाय स्टेप आज हम बात करेंगे। Okay, so let's start it. Intro.
ਰਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਹਿਰ ਹੋਇਆ ਗੈਰ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਨਾ ਵੀ ਵੈਰ, ਬੋਲਦਾ ਤੇਜ਼ਾਬ ਮੇਰੀ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਡਰ, ਦੁਨੀਆ ਇਹ ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ Gareeb-Akbar.
Okay, तो सबसे पहले प्रोसीजर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ बेसिक टर्म्स बता देता हूँ जिससे कि आपको और क्लियर हो जाए। ओके, तो पहला होता है प्रोसिक्यूशन। प्रोसिक्यूशन कौन होता है? प्रोसिक्यूशन वो पार्टी होती है जो केस करती है। ओके, वो पार्टी होती है जो केस करती है। अब मान लो किसी लड़की के साथ केस हुआ तो वो प्रोसिक्यूशन होगी, यानी कि वो केस करने वाली होगी। ओके, defence वो हो गया जो एक्यूज्ड है, जो अपने आप को बचाता है कि भाई मैंने नहीं किया, या फिर जो भी अपना पक्ष लेता है उसको हम बोलते हैं defence पार्टी। ओके, अब ये जो केस है वो कैसे फाइल होता है? ओके, तो ये केस फाइल होता है स्टेट ऑफ एक्स वर्सेस जो भी जिसने भी एक्यूज ने किया है उसका नाम। जैसा कि एग्जांपल मान लो state of Haryana versus XYZ, कोई भी एक पर्सन है उसके खिलाफ। ओके, अब स्टेट क्या होगी यहाँ पे? प्रोसिक्यूशन स्टेट, लड़की की तरफ से स्टेट हो गई। ओके, लड़के की जो उसका नाम है वो उसका नाम आ गया। Okay, state of Haryana versus जो भी है, स्टेट ऑफ जो भी करके जो भी है, कंसर्न पर्सन हो वो करके। तो ये हो गई जनरल बात। अब यहाँ पे ना हमारे पास दो फेजेस होते हैं, एक प्री ट्रायल फेज यानी कि ट्रायल से पहले वाली और ट्रायल के बाद वाली। तो हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्या होता है? कमीशन ऑफ ऑफेंस, यानी कि रेप का हो जाना। सेक्शन 375 डिफाइन करता है कि रेप होता क्या है और 376 उसकी पनिशमेंट बताती है। ओके, उसकी पनिशमेंट बताती है जो कि मिनिमम 20 साल भी हो सकती है, 14 भी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है, वो डिपेंड करता है केस के फैक्ट्स पे। ओके, तो कमीशन ऑफ ऑफेंस क्या होता है? कमीशन ऑफ ऑफेंस मतलब कि कमिट होना। अब ऑफेंस कैसा होता है, कैसे होता है? ऑफेंस होता है कि विदाउट the consent, यानी कि अगर लड़की की मर्जी के बगैर एक पर्सन, यानी कि कोई पर्सन है वो अपना प्राइवेट पार्ट सेक्सुअल इंटरकोर्स करता है लड़की के साथ विदाउट हर कंसेंट, उसकी बगैर मर्जी से, तो उसको हम रेप कहते हैं। Okay, clear. अब फिर क्या होता है? FIR। Commission of offence के बाद आती है FIR। FIR से कहानी स्टार्ट होती है, FIR होती है। अब FIR कौन कौन कर सकता है? ओके, क्वेश्चन यहाँ ये अराइज होता है कि FIR कौन कौन कर सकता है रेप केस में। तो उसके पेरेंट्स भी कर सकते हैं, उसके गार्डियंस भी कर सकते हैं, वो खुद भी कर सकती है। ओके, या फिर कोई ऐसा पर्सन जो जिसको पता है वो भी कर सकता है, हालांकि ऐसा होता नहीं है पर कर सकता है, ऐसा प्रोविजन है। ओके, और कहाँ पे होता है ये केस फाइल? जहाँ पे कॉज ऑफ एक्शन अराइज हुआ हो, यानी कि जहाँ पे रेप हुआ हो वहीं के लोकल जुरिडिक्शन में, लोकल थाने में ये FIR होती है, लॉज होती है। तो FIR के बाद स्टार्ट होता है medical examination of victim. Victim का मेडिकल एग्जामिनेशन होता है। ओके, अब विक्टिम का कौन कराता है? ये एक फीमेल सब इंस्पेक्टर रैंक होनी चाहिए, यानी कि ऐसा पुलिस अफसर जिसके पास 2 स्टार हो, यानी कि कोई महिला जिसके पास 2 स्टार हो कंधे पे, वो होनी चाहिए। उससे अगर नीचे है तो वो नहीं करा सकता क्योंकि CRPC allow नहीं करता। ओके, उसके बाद क्या होता है? उसके बाद रिकॉर्डिंग ऑफ स्टेटमेंट, यानी कि जो हम मैजिस्ट्रेट के पास रिकॉर्डिंग होती है स्टेटमेंट की, यानी कि लड़की अपना बयान देती है मैजिस्ट्रेट के सामने, जो आपने काफ़ी बार सुना भी होगा कि 164 का बयान, तो वो 164 CRPC यही है, यानी कि लड़की अपना बयान देती है मैजिस्ट्रेट के सामने। वो क्या करती है, जो जो उसके साथ हुआ है वो उसको वहाँ पे बताना पड़ता है। ओके, तो मैजिस्ट्रेट ऑर्डर दे देते हैं कि एक्यूज्ड को आप अरेस्ट करके लाओ पुलिस को। तो पुलिस क्या करती है, एक्यूज्ड को अरेस्ट करके लेके आती है, फिर उसका मेडिकल एग्जामिनेशन होता है। ओके, अब मेडिकल एग्जामिनेशन से याद आया, मेडिकल एग्जामिनेशन क्या होता है, ये ना बाउंड नहीं है विक्टिम के केस में। सपोज कोई लड़की है, उसका मेडिकल एग्जामिनेशन कराना है, विक्टिम है कोई, तो वो बाध्य नहीं है, यानी कि अगर उसको नहीं कराना तो वो चॉइस है उसकी, यानी कि ये मैंडेटरी नहीं है कि भाई आपको कराना ही पड़ेगा। हालांकि कराते हैं प्रूफ करने के लिए, बट चॉइस है, जरूर उसको मतलब इम्पोज नहीं किया जा सकता कि भाई तू विक्टिम है तो तूने कराना ही पड़ेगा। Okay, are you getting? तो हम कहाँ पे थे? हाँ, फिर क्या होता है, एक्यूज्ड का मेडिकल होता है। ओके, मैं मेडिकल होके उसको अरेस्ट कर लिया जाता है। अरेस्ट करने के बाद उसका साइनिंग ऑफ पंचनामा, यानी कि उसको उसके हाथ में जो भी कुछ भी मिलता है, जैसे रिंग वगैरह, घड़ी वगैरह, जो भी उसके साथ जो सामान मिलता है उसको एक पंचनामे पे, यानी कि एक पेज पे रिसिप्ट बना के उसको दे देते हैं कि भाई तेरा ये सामान हमने कैप्चर किया हुआ है, जब तक तू छूटेगा नहीं या फिर जब तक तेरा केस चल रहा है तब हम उसको वो करते हैं, यानी कि उसको सीज कर लेते हैं, उसके पास कैप्चर कर लेते हैं पुलिस अपने पास, उसको एक रिसिप्ट बना देती है कि भाई तेरा सामान ये है और ये सामान है तेरा। अब जब पुलिस उसको अरेस्ट करती है तो मैजिस्ट्रेट उसको बेल दे भी सकता है या नहीं भी दे सकता है, वो डिपेंड करता है उसका नेचर कैसा है। ओके, उस केस के ऊपर, केस के फैक्ट्स के ऊपर डिपेंड करता है कि भी उसको देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए। ओके, वो मैजिस्ट्रेट के ऊपर ही डिपेंड है, इसमें हम कुछ नहीं कर सकते। इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट होती है, यानी कि पुलिस क्या करती है, इन्वेस्टिगेशन अपनी स्टार्ट करती है। पुलिस के पास 60 से लेकर 90 दिन तक इन्वेस्टिगेशन की टाइम होती है। तो वो क्या करती है, वो अपना इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करती है। यानी कि इन्वेस्टिगेशन में क्या करती है वो क्राइम ऑफ सीन, यानी कि जहाँ पे कमिट हुआ वहाँ पे जाती है, कौन सा व्हीकल यूज़ किया, कौन सा मटेरियल यूज़ किया, कितने बंदे थे, कौन कौन साथ था, क्या क्या चीज़ कहाँ से खरीदी, सब कुछ वो वगैरह वगैरह सारा कुछ इन्वेस्टिगेट करते हैं। ओके, इन्वेस्टिगेटिंग के लिए आईओ होता है हमारे पास, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर। ओके, तो वो उसकी टीम इन्वेस्टिगेशन करती है। ओके, तो ये जो टाइम पीरियड है वो 90 दिन का है। 90 दिन के अंदर पुलिस को अपनी फाइनल रिपोर्ट देनी पड़ती है कोर्ट में, जिसको हम 173 के CRPC के तहत आता है, 173, जिसको हम फाइनल रिपोर्ट भी बोलते हैं। पुलिस अपनी जो रिपोर्ट देती है कोर्ट में, फिर वहां से कोर्ट का ट्रायल स्टार्ट होता है, यानी कि वहां से ट्रायल स्टार्ट होता है। अगर सपोज इन्वेस्टिगेशन जो ऑफिसर है वो बोल दे कि भाई इसमें ऐसा कोई हमें जांच पाया नहीं गया, यानी कि कोई हमें रेप हुआ नहीं लगता नहीं है, तो वहीं पे FIR quash हो जाती है, फिर आगे मामला बढ़ता नहीं है। ओके, तो फिर क्या होता है, कोर्ट ट्रायल स्टार्ट करता है। तो कोर्ट एक्यूज्ड को पूछता है कि क्या आप गिल्टी फील करते हो या नहीं। अगर एक्यूज्ड यानी कि जिसने रेप किया है वो फील कर लेता है कि हाँ भाई मेरे से रेप हुआ है, मैंने इस रेप किया है, वो मान लेता है, तो उसको वहीं पे वहीं सजा सुना दी जाती है। अदरवाइज वो कहता है कि भाई नहीं मैंने नहीं किया, यानी कि अपना बचाव पक्ष करता है और बोलता है कि मैं केस लड़ना चाहता हूँ, तो ट्रायल स्टार्ट होता है। अब ट्रायल में क्या होता है, प्रोसिक्यूशन अपने रिकॉर्ड्स देती है, defence अपने रिकॉर्ड्स देती है। ओके, एविडेंस प्रोवाइड किए जाते हैं प्रोसिक्यूशन की तरफ से, यानी कि विक्टिम की तरफ से, और एक्यूज्ड जो आरोपी है उसकी तरफ से। फिर एविडेंस पेश किए जाते हैं, फिर बहस होती है, यानी कि जो कोर्ट में सारा कुछ बहस होती है। ओके, फिर हार थक के यानी कि लास्ट में जो सारा कुछ हो जाता है तो कोर्ट अपना जजमेंट देती है। अब जजमेंट दो तरह से होती है, या तो एक्विटल कर देगी या कन्विक्शन कर देगी। एक्विटल मतलब होता है रिहा कर दिया कि भाई आप गिल्टी नहीं हो, हम आपको छोड़ते हैं, भाई इज्जत बरी करते हैं, आपने सुना होगा। फिर क्या होता है, दूसरा होता है कि उसको एक पनिशमेंट दे देना, यानी कि वो फाउंड हो गया कि भाई तूने ही रेप किया है, अब तुझको सजा मिलेगी, तो उसको सजा सुना दी जाती है। सजा 14 साल भी हो सकती है, 20 भी हो सकती है, वो डिपेंड करता है केस के फैक्ट्स पे। ओके, केस के फैक्ट्स पे, यानी कि कितना नुकसान हुआ है, कितना विक्टिम का एडवर्स इफेक्ट हुआ है उसकी सेहत पे, उसका सारा कुछ सब कोर्ट की डिस्क्रिशनरी पावर के ऊपर डिपेंड करता है। अब कोर्ट की डिस्क्रिशनरी पावर ये होती है कि वो उसकी अपनी सोच समझ की पावर, ओके, सोच समझ यानी कि वो केस को देख के, केस के फैक्ट्स को देख के अपना डिसीजन सुनाए, उसको हम डिस्क्रिशनरी पावर बोलते हैं। तो ये तो हो गई जनरल बातें। अब आपके माइंड में कुछ डाउट्स आ रहे होंगे, तो डाउट्स मैं आपको पहले ही बता देता हूँ जो कॉमन होते हैं, जो जनरली लोगों के माइंड में आ ही जाते हैं। तो पहला डाउट ये है कि अगर हम प्रोटेक्शन लेके, यानी कि अगर हम किसी कॉन्डम का यूज़ करके सेक्सुअल इंटरकोर्स करते हैं without the consent of women, तो क्या वो रेप की कैटेगरी में आएगा या नहीं? So answer of this is yes, बिल्कुल वो रेप की कैटेगरी में आएगा। बेशक आप प्रोटेक्शन लो, कुछ भी लो, यानी कि रेप की कैटेगरी में आएगा ही। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये होता है कि भाई हम तो बस साथ में खड़े थे और हमने रेप किया नहीं, लेकिन हमारे ऊपर रेप का केस लग गया। तो ये ऐसा होता है सेक्शन 34 ऑफ IPC, criminal liability, यानी कि आप बेशक साथ में खड़े रहो, तो लेकिन इंटेंशन आपका था, यानी कि आपने कोर्ट एज्यूम कर लेती है कि आपका इंटेंशन था, हालांकि आपने किया नहीं किया वो अलग बात है, लेकिन आपका इंटेंशन था। ओके, तो अगर 4 पर्सन है, उनमें से 3 पर्सन ने रेप किया या फिर एक ने किया है और 4 उसके साथ थे या 3 उसके साथ थे, तो चारों पे रेप का केस फाइल होगा। ओके, तो ये थी कुछ बातें। अगर आपको इससे रिगार्डिंग कोई भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं और नॉलेज गेन कर सकते हैं। So I hope it is clear. Bye.